ये सेंटर हमने 2017 में ओपन किया था और धीरे धीरे इस सेंटर का एक्सपांशन करते हुए आज की तारीख में ये full fledged day care centre है with six bed admission facility. अभी हमारे यहाँ हम पाँच हज़ार से ज़्यादा मरीज़ों का इलाज कर चुके हैं। ख़ास बात यह है कि हमारे यहाँ जो मरीज़ आते हैं वो 20 प्रतिशत मरीज़ होते हैं जो बाकी डॉक्टरों का आराम नहीं पा पाए। ये डायरेक्ट वो पेशेंट नहीं है जिनको बैक पेन हुआ या नेक पेन हुआ और वो हमारे पास आ गए। अधिकतर पेशेंट हमारे यहाँ पाँच छः लोगों को दिखा के आते हैं और उसके बाद भी जो मरीज़ आते हैं उनमें से नब्बे प्रतिशत मरीज़ों को हमारे हिसाब से बताए गए एक्सपेक्टेड आराम होते हैं, जो कि एक काफ़ी अच्छा नंबर है। मेरी नज़र में लगभग सभी मरीज़ों को अच्छा रिलीफ होता है। ये एक टाइम बाउंड मैनर में जो रिलीफ होता है ये बहुत ही मरीज़ को सेटिस्फेक्शन देता है। मरीज़ अगर आज देखा जाए तो दर्द से पीड़ित तो हर घर में आपको मरीज़ मिल जाएगा। इवन हर तीसरे घर में आप देख सकते हैं कि मरीज़ को ट्रीटमेंट की आवश्यकता है, चाहे घुटने का दर्द हो या कमर का दर्द हो। घुटने का दर्द तो आज की तारीख में हम सभी जानते हैं कि काफ़ी लोग घुटने के दर्द से पीड़ित हैं और इसके जस्ट आगे समस्या आती है कमर दर्द की, और कमर का दर्द जो पैरों में जाता है जिसको शिएटिका बोलते हैं अपन लोग, स्लिप डिस्क बोलते हैं। तो हमारे सेंटर में आने वाले मरीजों में सबसे ज़्यादा मरीज़ कमर दर्द और शिएटिका के होते हैं या गर्दन दर्द के होते हैं। तो इन लोगों को जो रिलीफ मिलता है वो करीब बिल्कुल एक्सपेक्टेड मैनर में और बहुत उन्नत तरीक़ों से रिलीफ मिलता है। देश की बात करें तो लगभग हर घर में कोई ना कोई दर्द से पीड़ित मरीज़ आपको मिल जाएगा। इवन हर तीसरे घर में अपने कोई ऐसा मरीज़ मिल जाएगा जिसको दर्द के लिए किसी ट्रीटमेंट की आवश्यकता होगी, या वो घुटने का दर्द हो या वो कमर का दर्द हो। ऐसी स्थिति में हमारे सेंटर की इम्पोर्टेंस काफ़ी बढ़ जाती है, क्योंकि हमारे यहाँ पे जो इंटरवेंशनल प्रोसीजर किए जाते हैं वो प्रोसीजर्स मरीज़ को काफ़ी satisfactory long time time bound manner में एक इफ़ेक्ट प्रदान करते हैं, जिससे कि मरीज़ काफ़ी सेटिस्फाइड होते हैं। अगर मैं आपको साफ शब्दों में बताऊं तो हमारे यहाँ जो आने वाले मरीज़ हैं उसमें से 70 से 80 प्रतिशत मरीज़ कमर दर्द से पीड़ित होते हैं, जिनको शिएटिका या स्लिप डिस्क की शिकायत होती है। और उन्हीं लोगों के हम पहले पेन मैपिंग करते हैं, पेन जनरेटर आइडेंटिफिकेशन करते हैं और ज़रूरत होती है तो कुछ इंटरवेंशन या कुछ प्रोसीजर के द्वारा उनको रिलीफ प्रदान करते हैं। सभी प्रोसीजर और इंटरवेंशन हमारे डे केयर होते हैं, नॉन सर्जिकल होते हैं जिसमें कोई ओपन सर्जरी की आवश्यकता नहीं होती या मिनिमली इन्वेजिव सर्जरी के द्वारा किए जाते हैं। मरीजों में अगर बोला जाए तो सबसे ज़्यादा मात्रा आज की तारीख में घुटनों के दर्द की पाई जाती है। उसके बाद अगर अपन बात करें तो कमर का दर्द जो पैरों में जाता है या कमर का दर्द जो बना रहता है जिसको हम डिस्कोजेनिक बैक पेन बोलते हैं, या गर्दन का दर्द होता है जो हाथों में जाता है, शोल्डर पेन होता है, इस तरह के क्रोनिक पेशेंट की काफ़ी ज़्यादा तादाद है। और इसी को देखते हुए हमने सारी चीज़ें एक ही छत के नीचे अरेंज की हुई है यहाँ पे।